एनडीए के दल जदयू और भाजपा में लगातार टकराव चल रहा है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं, कल जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने बयान दिया है कि मणिपुर और यूपी चुनाव में भाजपा अगर उनका साथ नहीं देती है तो जदयू अकेले मजबूती से चुनाव लड़ेगी। साथ ही साथ Bihar में जिस तरह से ब्रिज के उद्घाटन में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को नहीं बुलाया जाता है और जदयू के नेताओं द्वारा लगातार कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार पीएम मटेरियल है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं विपक्ष के नेता, कांग्रेस विधानमंडल दल के नेता अजीत शर्मा जी। इनसे हम बात करेंगे किस मुद्दे पर क्या कहना चाहेंगे, क्या रहेगा आपका राय, क्या लगता है सर जिस तरह से तकरार चल रहा है लगातार चुनाव के बाद से ही, क्या लगता?
देखिए, ऐसा है कि जब से ये राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन जी जो उर्फ ललन सिंह जी बने हैं, तब से कुछ बातें ज़्यादा ही बढ़ चढ़ के हो रहा है। लेकिन आपको बता दें, जब से सरकार बनी है ये भारतीय जनता पार्टी और जदयू में निश्चित तौर पर बहुत समझौता जिस तरह से काम में होना चाहिए, विकास में होना चाहिए, नहीं है। और भारतीय जनता पार्टी तो हमेशा से 2014 से ही झूठ बोलने का काम करती है, पूरे देश को गुमराह किया है। चाहे वो दो करोड़ युवकों को रोजगार देने की बात हो, पंद्रह पंद्रह लाख सब गरीबों को बोला कि पैसे दूंगा खाते में, तो ये तो झूठ बोलती ही रहती है। आदरणीय मुख्यमंत्री जी पूरे देश, पूरे Bihar की जनता के द्वारा चुने गई सरकार है। ठीक है, भारतीय जनता पार्टी भी इसमें अंग है, लेकिन आप जिस तरह से आरा में ब्रिज के उद्घाटन में माननीय मुख्यमंत्री को नहीं बुलाएं, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब मुख्यमंत्री को थोड़ी अपमान कर रहे हैं, आप पूरे Bihar की जनता का अपमान कर रहे हैं, क्योंकि वो Bihar ने सरकार चुना है। और आदरणीय माननीय नीतीश कुमार जी को सोचना होगा कि अगर आपको सम्मान भारतीय जनता पार्टी नहीं दे रहा है तो आपको वहाँ कर क्या रहे हैं। पहले भी आप महागठबंधन से आइए और Bihar के विकास तो हो नहीं रहा इस बार सरकार बनने पर, चाहे स्वास्थ्य का मामला ले लीजिए, कोरोना काल में कोई इलाज नहीं हुआ। उनके मंत्री आदरणीय मंगल पांडे जी बोलते हैं कि ऑक्सीजन के कारण एक भी मृत्यु नहीं हुई, जबकि ऑक्सीजन के कारण कितनी मृत्यु हुई है सबको पता है, पूरे Bihar की जनता को पता है। तो खाली भारतीय जनता पार्टी तो झूठ बोलने का काम करती है। इसलिए माननीय मुख्यमंत्री को सोचना चाहिए। अब तो आपको उद्घाटन में भी नहीं बुला रहा है जो केंद्र सरकार के द्वारा प्रायोजित है। आपका तो अपमान हो रहा है, वो अपमान आपका नहीं पूरे Bihar की जनता का अपमान है। इसलिए माननीय मुख्यमंत्री सोचना होगा और हम उनको आमंत्रित करते हैं महागठबंधन में, वो आए और हम लोग सरकार बना के Bihar को विकास की नई ऊंचाई पर और Bihar की जनता को सम्मान देने का काम करें।
लगातार इसी में गुटबाजी में ही नेता जो हैं वो रह रहे हैं, विकास अवरुद्ध हो गया है चुनाव के बाद से, जो योजना होनी चाहिए थी, जो विकास होना चाहिए था वो नहीं हो पा रहा है।
विकास तो पूरा अवरुद्ध है बिहार का, चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, सड़क नाले का मामला हो, पानी की व्यवस्था का मामला हो, लॉ एंड ऑर्डर का मामला हो। लॉ एंड ऑर्डर तो है ही नहीं, सब माफिया एक्टिव हो गया है, पूरे पदाधिकारी भ्रष्ट में डूबे हुए हैं। आप नगर निगम की हालत देख लीजिए, आप लोग देखे हैं तो दो दिन से क्या चर्चाएं हैं कि पेमेंट हो रहा है वहाँ पर जो मेयर सीमा शाह जी हैं, उनके पति अनंत सिंह जो जिला परिषद अध्यक्ष हैं, उनके स्टाफ को भुगतान हो रहा है डायरेक्ट वहाँ से कर्मचारी के रूप में, वो काम करते हैं उनके पेट्रोल पंप पर। दूसरा उनके टैंकर, जबकि नगर निगम को सोलह टैंकर यहाँ मौजूद है, पाँच ही कार्यरत है, पाँच ही से पानी पूरा हो रहा है, तो आप ग्यारह टैंकर तो उसे खुद बैठे हैं, आप क्या कर रहे हैं उनके टैंकर्स को लेके पचहत्तर हज़ार रुपया महीना आप उसको पेमेंट करने का काम कर रहे हैं मेयर साहबा के पति को। ये सब तो लूट मचा है, चाहे वो आप कूड़ा सफाई का मामला ले लीजिए, चाहे आप जो भी विकास यहाँ अवरुद्ध हुआ है, सिर्फ लूट भ्रष्टाचार के खिलाफ। इसलिए माननीय मुख्यमंत्री जी को मैं आग्रह करना चाहता हूँ आपके माध्यम से, आप पूरे पदाधिकारी भ्रष्ट हो चुके हैं, सब अधिकांश, सबको तो नहीं बोल सकते, लेकिन जो हम नगर निगम की हालत देख रहे हैं, लूट पर लूट मचा है। इसलिए आप इसको ध्यान दीजिए। अगर भारतीय जनता पार्टी के साथ आप कंफर्टेबल नहीं है, काम नहीं कर पा रहे हैं, चाहे स्वास्थ्य विभाग देख लीजिए, तो आप आइए महागठबंधन में सरकार बना के हम लोग बिहार के विकास की नई ऊंचाई पर ले जाने का काम करेंगे।
बिल्कुल आपने सुना अजित शर्मा जी को, और एक बार फिर से इन्होंने कहा कि अगर आप वहाँ पर कंफर्टेबल महसूस नहीं कर रहे हैं तो आप महागठबंधन में आइए ताकि बिहार का विकास हो। Ashwin Kumar, big news, Bhagalpur.